जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GS KI PATHSHALA में। दोस्तों ये वीडियो Mapping से संबंधित वीडियो है। UPPSC RO ARO Re-exam के लिए बहुत महत्वपूर्ण सीरीज है ये, ठीक है। इसको मिस मत करिएगा। अगर आप इसको मिस करते हैं तो आप समझिए कि अपने एक, एक नंबर एक क्वेश्चन आप मिस कर रहे हैं, ठीक है। इसको ध्यान से देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिए और लाइक करिए, ठीक है, सब्सक्राइब भी करवाइए। ये टारगेट है कि इन प्रश्नों के माध्यम से, Mapping के माध्यम से आपके कम से कम जो आपका जो टारगेट होना चाहिए वो 100 प्लस नंबरों का टारगेट होना चाहिए, ठीक है। अभी जो समय है वो बहुत कम बचा हुआ है, तो एकदम टू द पॉइंट पढ़िए, रिवीजन करिए, टेस्ट सीरीज़ लगाइए, ठीक है, और इस तरीके के वीडियोस देख लीजिए, ठीक है, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। बहुत बड़ा वीडियो नहीं होगा तो इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा इसमें, ठीक है। आज मैं बताऊंगा इसमें गंगा नदी तंत्र के बारे में, ठीक है। आज मैं इसमें गंगा नदी तंत्र के बारे में बताऊंगा। ये तीसरा वीडियो है, डे 3 का है। इसके पहले अगर दो वीडियोस नहीं देखे हैं, उसमें मैंने गोदावरी और, अ, कृष्णा का बता रखा है, ठीक है, वो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक। चलिए तो शुरू करते हैं इसको हम। चलिए देखिए, ये आप इस तरीके से पढ़ेंगे ना तो इसको कभी नहीं भूल पाएंगे, ठीक है, आपको याद रहेगा। ये आप गंगा नदी तंत्र है, इसको मैं जैसे जैसे बताता जाऊंगा वैसे वैसे आप इसको याद करते जाइएगा और बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, गंगा नदी का जो उद्गम है, ऐसा नहीं है कि गंगा नदी एकदम सीधे कहीं से किसी, अ, ग्लेशियर से या किसी, अ, झील से निकल के आ रही है, नहीं, ऐसा नहीं है। गंगा जो है वो कई नदियों के, अ, संगम से मिलते हुए गंगा की जो, जहाँ गंगा का उद्गम होता है वो देवप्रयाग है बेसिकली, यहाँ से गंगा बनती है। उसके पहले गंगा का नाम नहीं होता उस तरीके का, लेकिन ये जो आप यहाँ देख रहे हैं गंगोत्री नदी, ये भागीरथी बोलते हैं इनको, ठीक है, यहाँ भागीरथी नदी बोलते हैं इनको, ठीक है। और ये, अ, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये, ये वाली जो नदी आ रही है, ठीक है, ये वाली, तो ये, ये जो है ये अलकनंदा है, ठीक है। अलकनंदा और भागीरथी नदी जब यहाँ देवप्रयाग में मिलती हैं तब इनको जो है गंगा नदी कहा जाने लगा, यहाँ से कहा जाता है ये, ठीक है। नहीं तो उसके पहले ये, अ, अलग-अलग नामों से जानी जाती हैं, जैसे कि ये यहाँ पे भागीरथी, आपने भागीरथी का वो, अ, अ, कहानी वो सुनी होगी आपने, पौराणिक कथा, ठीक है, भगीरथ, राजा भगीरथ थे ना, तो उनके उसमें आपने सुना होगा। तो ये यहाँ से शुरुआत होती है, ठीक है, याद रखिएगा। तो इधर से ये गंगोत्री से निकलती हैं, ठीक है, भगीरथ, ये भागीरथी, ठीक है। उसके बाद आप देखिए ये जो ये वाले जो, अ, मंदाकिनी ये वाला है, अ, ये आपका यहाँ से जो आ रहा है अलकनंदा वाला जो पार्ट है, उसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। इसको पंचप्रयाग बोलते हैं, जो 1 2 3 4 और 5, ये जो 5, अ, दिख रहे हैं, ये इनको पंचप्रयाग बोलते हैं, ठीक है। पंचप्रयाग में कैसे कौन सी नदियाँ कहाँ मिलती हैं उसकी एक ट्रिक बताऊंगा, आप उसको याद कर लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, किसी भी परीक्षा में कहीं भी कुछ तरीके से, किसी भी तरीके से आ जाए आप उसको भूलेंगे नहीं। तो देखिए जैसे देखिए अब यहाँ पे सबसे पहले देखिए आप यहाँ से धौली गंगा, इधर से अलग अलकनंदा आ रही है, सबसे पहले आके मिलती है इधर से धौली गंगा। आप क्रम भी याद रखिएगा इनका, ठीक है। कई बार क्रम पूछ लेता है कि कौन सी सबसे पहले मिलती है और कौन से सबसे बाद में, तो धौली गंगा सबसे पहले मिलती है। तो ये कहाँ मिलती हैं? विष्णु प्रयाग में। तो ये याद रखिएगा वी डी, ठीक है। क्या रखेंगे याद आप? वी डी, वी से विष्णु प्रयाग और डी से धौली गंगा। फिर आगे चलते हैं तो आप इसमें पाते हैं कि नंदाकिनी मिलती हैं, कहाँ पे? नंद प्रयाग में, तो एन एन, ठीक है, एन एन, नंद प्रयाग, नंदाकिनी। फिर देखिए आप ये कर्णप्रयाग में, कर्णप्रयाग में पिंडर मिलती हैं आके, ये पिंडर नदी हो गई, ठीक है। फिर आगे चलेंगे तो रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी आर एम, ठीक है। ये, ये शॉर्ट टर्म याद रखिए, इनको याद रखेंगे कभी नहीं भूलेंगे, V D, N N, K P, R M. फिर देवप्रयाग में आपका ये भागीरथी, तो ये डी बी, ठीक है। इस तरीके से ये याद रखेंगे तो आपको पंचप्रयाग याद रहेगा, ये बहुत अच्छे तरीके से याद रहेगा। पहले भी मैंने बताया है, पिछले जो, अ, कई सारे वीडियोज़ हैं उनमें मैंने ये इस बात की जिक्र करी है, ठीक है। इसको मैंने बताया हुआ, ये ट्रिक भी बताई हुई है, V D, N N, K P, R M और डी बी। इसको याद रखेंगे तो बहुत आपको आसानी होगी समझने में, ठीक है। उसके बाद देखते हैं और आगे, अब यहाँ चूँकि देवप्रयाग में आ गई ये भागीरथी आ गई, इधर से अलकनंदा आ गई और ये यहाँ पे मिल गई, और आगे ये फिर मैदानी जब इलाके में आती हैं आगे, ठीक है, तो हरिद्वार से उतर कर नीचे आती हैं फिर मैदानी इलाकों में, तो ये फिर गंगा नदी हो जाती हैं वहीं से, यहीं से गंगा नदी हो जाती हैं देवप्रयाग में। अगर आप कभी आपको जाना हो देवप्रयाग जाइए तो एक तरफ ये अलकनंदा का पानी और एक तरफ ये बड़ा ही मनोरम दृश्य है, कभी जाइएगा आप लोग देखिएगा, ठीक है। अब देखिए आगे देखिए इसमें फिर कौन-कौन सी नदियाँ बाएं तट से मिलती हैं, कौन-कौन से दाहिने तट से। पहले भी बता चुका हूँ बायां दायां तट कौन सा है, फटाफट करते हैं इसको, ठीक है। इधर से देखिए सबसे पहले रामगंगा कन्नौज में आके मिलती है, ठीक है। ये फिर इधर फुलहर झील, फुलहर लेक से गोमती निकलती हैं, ठीक है। इनका क्रम याद रखिएगा। तो रामगंगा हो गई, गोमती हो गई, फिर इधर से घाघरा, ठीक है, फिर गंडक, फिर आगे जब निकलेंगे तो कोसी, कोसी के बाद महानंदा। सबसे अंतिम में कौन मिलता है अगर ये पूछे प्रश्न कि सबसे आ, मतलब पूरब में, अब ये पूरब है ना, अगर आप इस तरीके से देखेंगे तो इधर से इधर ये आपका वेस्ट हो गया और इधर ये आपका ईस्ट हो गया, ठीक है, ये इधर ये नॉर्थ हो गया और ये इधर साउथ हो गया। तो ये सबसे पूर्व में अगर पूछे कि गंगा नदी से कौन सी नदी आके मिलती है तो ये महानंदा ही है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ये ठीक है, ये यहाँ पे आके मिल रही है, कहाँ पे मिल रही है? गोदागिरी घाट में, ठीक। कोसी कहाँ मिलती है? कटिहार ज़िले में। गंडक कहाँ मिलती है? हाजीपुर में, ठीक। ये तो हो गई उधर से आपके जो बाएं तट से मिल रही हैं सब, ठीक। अब दाहिने तट से कौन कौन सी मिल रही हैं देख लेते हैं। देखिए दाहिने तट से आपको कौन कौन सी मिल रही है, देखिए ये देखिए इधर से, इधर से देखिए कौन कौन सी मिल रही है। सबसे बड़ी जो दाहिने तट से जो नदी मिलती है वो यमुना नदी है। कहाँ आपको मिलती है? तो प्रयागराज संगम आपको पता है सबको, ठीक है। उसके बाद कौन कौन सी नदियाँ मिलती हैं इसमें? तो टोंस आके मिलती हैं, ठीक है। फिर आपको ये कर्मनासा भी मिलती है, सोन नदी मिलती है, ठीक है। और यहाँ नीचे देखिए ये दामोदर भी आके मिलती है। ये यहाँ बंगाल में, बंगाल में जब गंगा नदी पहुँचती हैं तो बंगाल में एक जो बंगाल की तरफ जो अपने पश्चिम बंगाल में जाती है एक शाखा, इधर वो हुगली के नाम से जाती है और एक आगे निकल जाती है, ठीक है, जो बांग्लादेश उसमें निकल जाती है आगे। तो ये याद रखिएगा, ये इसीलिए यहाँ पे हुगली लिखा हुआ है ये, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे आके दामोदर नदी ये हुगली में मिलती है, तो वो गंगा का ही वो एक अलग नाम है, ठीक, ये आपको मैंने बता दिया। तो दाहिने तरफ से और बाएं तरफ से, दोनों तरफ से मैंने बता दिया कि कौन सी नदियाँ मिलती हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, जैसे कि यहाँ पे आपने देखा कौन कौन सी, सबसे पहले ये रामगंगा, फिर आपकी गोमती, फिर घाघरा, फिर आपकी गंडक, कोसी और महानंदा, ठीक, याद रखिएगा। नीचे से इधर देख लीजिए दाहिने तरफ से आपका ये इधर से सबसे बड़ी जो नदी है ये आपका यहाँ आके मिलती हैं प्रयागराज में, फिर टोंस, ठीक है, फिर कर्मनासा, सोन नदी और इधर फिर सबसे लास्ट में हुगली में जाके ये दामोदर मिलती हैं। तो ये याद रखिएगा, ठीक है। अगर इस तरीके से पूछेगा, इनका क्रम पूछता है बेसिकली, तो इनको क्रम याद रखिएगा, आपको थोड़ा मैप दिमाग में रखना पड़ेगा। इसको मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा। यहीं पे आप इसका गंगा यमुना नदी की भी जो सहायक नदियाँ हैं उनको भी देख लीजिए आप, ठीक है। तो ये ये देख लीजिए, जैसे यहाँ पे ये गंगा जो है गंगोत्री इधर ग्लेशियर से निकलती हैं, अलकनंदा ये सतोपथ ग्लेशियर से, तो ये नाम भी याद रखिएगा। मंदाकिनी ये केदारनाथ से, ठीक है। यमुनोत्री जो है, यमुनोत्री यमुना जो है वो यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती हैं, ठीक, याद रखिएगा। जहाँ जहाँ नाम लिखा हुआ है उनको जरूर ध्यान रखिएगा, उद्गम स्थल भी पूछ लेता है कई बार, मैचिंग में दे देता है। तो यमुना में देखिए इनका भी क्रम पूछता है, बहुत पूछता है यूपीपीसीएस क्रम, आर ओ आर ओ तो भर भर के प्रश्न पूछता है। देखिए सबसे पहले मिलती है चंबल, ठीक है, ये जनापाऊ पहाड़ी से निकलती है और इटावा में मिलती है उत्तर प्रदेश में। फिर आती है उसके बाद बेतवा हरी हमीरपुर में, फिर केन मिलती है बांदा में, ठीक है, टोंस ये अलग ही हो गई, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इनका जो क्रम है वो इस तरीके से है, सी एस बी के। इसमें बेसिकली एक सिंधु, सिंध नदी है, सिंधु नहीं सिंध, सिंध नदी है यहीं पे बीच में, के चंबल के बाद यहीं पे, इसमें नहीं दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन वो भी आके मिलती है। तो इनका जो क्रम है वो याद रखिए, सी एस बी के, अगर आप याद रखेंगे, सी से हो गया चंबल, एस से सिंध, बेतवा और केन। इनका उत्तर से दक्षिण या पूर्व से पश्चिम इस तरीके से क्रम पूछता है, पूर्व से पश्चिम ही पूछता है। तो सबसे जो पूर्व में है वो आपके केन और सबसे पश्चिम में आपका ये ये चंबल। तो ये याद रखना सी एस वी के, इस तरीके से याद रखेंगे तो भूलेंगे नहीं। ये देखिए एक ही पहाड़ी से तीन नदियाँ निकलती हैं, एक ये इधर केन निकल जाती है कैमूर पहाड़ी से ही, इधर ये टोंस निकलती है और इधर ये कर्मनासा निकलती है, ठीक। सोन नदी जो है ये अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है, ठीक है, याद रखना ये। दामोदर नदी अलग पहाड़ी से निकलती है इधर, ठीक है, छोटा नागपुर पठार वाले उधर से। तो ये याद रखिएगा। मैं आई होप कि आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो एक दो बार इसको देख लीजिएगा वीडियो, 1.5 के स्पीड से भी देख लेंगे तो आप इसको समझ जाएंगे। एक और एक बार जब समझ लेंगे इसको तो भूलेंगे नहीं कभी, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को। चलिए इसमें बहुत कुछ अब नहीं है बताने के लिए, ठीक। मेन मेन जो चीज़ था वो मैंने आपको बता दिया। पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए और टाइम वेस्ट मत कीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।